वेलकम तो एनकितिकलर इचले वीडियो में हम लोग कंपॉण्ड इंटेस्ट के उपर कुछ प्रोब्लम डिसकस करने वाले तो देखिए यहां पर फिर्स्ट प्रोब्लम है इसमें आपको रेट निकालना है इसका सोलूशन देखिए इसमें आपको 3 years and 2 years के बाद जो एमाउंट आता है उसका रेशियो गिवेन तो 4-3 years के लिए हम लोग माल लेते हैं A1 is cost to P into 1 plus R divided by 100 तो पावर में 3 हो जाएगा और A2 is cost to त्या हो जाएगा P into 1 plus R divided by 100 तो यह 3 years के लिए हो गया और यह हो गया 2 years के लिए तो according to question आपको given है A1 is to A2 is cost to 21 is to 20 तो इसमें value put कीजे तो A1 बटा A2 करें कितना हो गया P से P cancel और यह देखे 2 पावर में है और यहाँ पे 3 पावर में है तो 2 पावर कट गया तो बचा क्या इसको लिएक देथे हैं एक बार 1 plus R divided by 100 का Q divided by 1 plus R divided by 100 का Square E से P cancel हो गया It's called to 21 divided by 20 तो यहाँ से यह देखें दो बार कट गया तो बचा क्या 1 plus R divided by 100 इसको तो 21 divided by 20 तो R इसको तो क्या हो जाएगा यहाँ से 1 इदर गया तो कितना हो गया 1 माइनस करेंगे तो उपर आगया 1 divided by 20 इन्टू हो गया 100 यह आगया 5% तो इस question कर आइट अंसर कोई सा हो गया C हो गया इसकर आइट अंसर अब देकिन next problem दिसक्स करने से पहले हम लोग एक छोटा सा area बचा हुआ है CI and SI में डिफेरेंस वाला तो उसके लिए यह दो फर्मूला है यहां पर तो जब भी आपसे CI और SI का डिफेरेंस पूछा जाएगा तो वो 2 years या 3 years के लिए पूछा जाएगा objective टैप में क्योंकि उससे ज़्यादा का अगर पूछेगा तो थुरा सा objective point of view से लेंदी हो जाता है इसलिए आपको generally 2 years और 3 years का ही पूछा जाएगा तो उसके लिए आपको यह दो फर्मूला याद रखना है परला है 2 years के लिए 2 years के लिए अगर पूछेगा तो CI minus SI is equals to हो जाता है PR square divided by 100 square और second formula है 3 years के लिए 3 years के लिए तो इसमें CI minus SI is equals to हो जाता है PR square into 300 plus R divided by 100 का Q तो यह दो फर्मूला आपको याद रखना है अब अगर 3 years से ज़्यादा अगर question में पूछ दिया difference निकालने के लिए तो उस case में क्या करेंगे तो उस case में आपको CI और SI दोनों separately निकालना पड़ेगा अलग अलग और उसके बाद CI मानेस SI करना पड़ेगा वो थोरा सा टाइम टेकिंग हो जाता है इसलिए generally आपको objective में यह two years या three years का ही दिखनी को मिलेगा तो अब चलिए next problem देखते है तेहे next question है इसमें आपको प्रिंसिपल एमाउंट निकालना है इसमें देखिए आपको difference given है CI और SI में for three years के लिए तो three years का आपको formula पता है तो यहाँ पर देखिए CI माइनस SI इसका स्टू क्या होगा 3R square into 300 plus R divided by 100 का Q यही फर्मूला होता है three years के लिए तो यहाँ पर भेलू पूट कर दीजे CI माइनस SI आपको given है कितना 110.70 इसका स्टू P into R का square कर दीजे R कितना हो जाएगा 15 divided by 2 इसका square into 300 plus 15 divided by 2 और नीचे हो गया 100 का Q तो यहाँ से P निकालेंगे तो कितना हो जाएगा यहाँ से P इसका स्टू हो जाएगा कितना यह इदर गया 110.70 into 12340 और नीचे आगया कितना और यह 4 भी उपर धिज देते हैं इसको into 4 कर दीजे नीचे कितना आगया यह 15 का square तो 15 into 15 into यह हो गया कितना 6 15 और इस 2 को भी उपर भेज दीजे यहाँ से देखे कितना हो गया यह 5 टाइमस कटेगा 2000 और यह 3 फिर 5 टाइमस कार दीजे तो यह कितना हो गया 400 पर में और यह कितना हो गया 123 123 से देखे यहाँ पर यह 9 टाइमस कट रहा है यह हो गया 90 और यह देखे 45 हो गया 45 से 2 टाइमस कट जाएगा तो सारा कट गया यह आगया 2 तो उपर में कितना बचा देखिए आपे तो 2 इंटू 4 इंटू 2 इंटू 400 यह कितना आ रहा है यह आगया 6400 तो इसका राइट आंसर कौन सा हो गया यह हो गया इसका राइट आंसर अब देखिए नेक्स्ट कोच्छन है फाइंड दर डिफ्रेंस विक्टिंसी आई और एशाई और इतना फॉर्ट तो यह एट रेट इतना फर इनल इसमें टू इयर्स के लिए आपको डिफ्रेंस निकालना है c i और एशाई इसका फर्मूला हम लोग देखें आभी इसका सोलूशन देखें तो टू इयर्स के लिए डिफ्रेंस कितना होता है c i-si इस क्रश्ट तो कितना होता है p r² divided by 100 का स्वाट तो यहां पे भेलू पूट किजिए पी घी इवन है कितना 6400 इन्टू रेट कितना है 12.5% तो इसका स्क्वाइर डिवाइड बाई हंडेड का स्क्वार 100 का S2 यहां से कितना हो गया 6400 12.5 12.5 12.5 12.5 divided by 100 into 100 यह 2 0 cancel फिर देखिए यहां पे 5 से कटेगा तो यह होगे 20 और यह होगे कितना 2.5 फिर यह भी 5 से कर जाएगा 2.5 फिर देखिए 16 अब इसको 16 into 25 into 25 और पॉइंट के बदले नीचे 100 दे दी तो यह कितना होगे 4 तामस कट गया फिर यह 4 तामस कट गया आ गया कितना 100 तो इसका राइटांसर कौन सा होगे C होगे इसका राइटांसर अब देखिए नेक्स्ट कोछ चले तो यहां पर पहले पी निकाल लिए for the same amount तो उसका SI आपको given है कितना दिया हुआ है 600 तो यहां पर पहले पी निकाल लिए इसका solution देखिए SI is equal to क्या होता है PRT divided by 100 तो इसमें value put कीजिए SI कितना given 600 600 is equals to P into R कितना है 5% time had 2 year divided by 100 तो इसमें कितना हो गया यह 10 से कट गया तो P is equals to आगया 6000 6000 तो अब आपको CI निकालना है for the same principal amount and same rate and same time के लिए तो CI minus SI कर देजिए CI minus SI is equals to कितना होता है for 2 year के लिए PRSquare divided by 100 का Square तो यहाँ पे बेलो पूट किजिए CI minus SI कितना है 600 is equals to P 6000 हो गया into R का Square कितना हो गया 5 का Square divided by 100 का Square 100 into 100 कर देजिए यहाँ पे देखे 3-0 केंसे यहाँ से CI कितना आ गया CI is कर दो 600 plus यह होगा 6 into 25 divided by 10 यह 5 हो गया यह 2 यह 2 से फिरी टाइमस कट गया यह 15 आ गया 2, 6, 15 हो गया CI तो इसका राइट अंसर कौन सा हो गया B हो गया इसका राइट अंसर अब देखें नेक्स्ट कोच्टन है at CI a certain sum becomes twice itself in 7 years in how many years will it become 32 times तो इसका solution देखें यह देखें twice हो जाता है 7 years में तो आपको निकालना है 32 times कितने years में होगा तो पहले हम लोग इसके लिए दिखते है 7 years के लिए P जो है 7 years में हो जाता है 2P यानि कि यह आपको भीवन है total amount तो यहाँ पर फर्मूला पूठ कीजे यह इस कास्ट क्या होता है P into 1 plus R divided by 100 पावर में 7 यहाँ से पावर में 7 यहाँ से P और P केंसे लोगया तो 2 इस कर्ष्टू आगया कितना 1 प्लस R डिवाइड़ बाई 100 का पावर में 7 अब देखिए आपको निकालना है 32 टाइम्स कितने एर्स में होगा तो यहाँ पे P माल लेजिए 10 एर्स में 32 P हो जाता है तो इस केस के लिए फर्मूला पूट कीजिए हो जागा P इन्टू 1 प्लस R डिवाइड़ बाई 100 तो पावर में N तो P से P तो कैंसिल हो गया 32 इस कर्ष्टू 1 प्लस R डिवाइड़ बाई 100 के पावर में N अब देखिए 32 का लिख सकते हैं 2 के पावर में 5 2 के पावर में 5 is cost to 1 plus r divided by 100 पावर में n अब देखिए 1 plus r divided by 100 का value यहाँ से put कर दीजी इस value से तो इसके जगा क्या put करेंगे यहाँ पे 2 के पावर में 5 is cost to इसके जगा पे लिख सकते हैं 2 के पावर में 1y7 2 के पावर में 1y7 अगर इस पावर को इधर भीजाएंगें कितना हो जाएगा 1y7 1y7 और इसके पावर में क्या है n तो यहाँ से देखिए 2 के पावर में 5 is cost to कितना हो गया 2 के पावर में यह multiply हो जाता है पावर में तो n divided by 7 हो गया तो यहाँ से दिख रहा है कुछ आपको relation तो यहाँ से क्या हो गया दोनों ही 2 के पावर में है तो 5 is cost to हो गया कितना n divided by 7 तो n is cost to कितना हो गया n is cost to आगया 30 35 तो यही आपको निकालना था तो इसका right answer कौन सा हो गया c हो गया इसका right answer अब देखिए next question है a sum of money amount to इतना in 2 years and इतना in 3 years at ci what is the rate percent तो इसका solution देखिए 2 years में इतना हो जाता है और 3 years में इतना हो जाता है तो यहां से लिख सकते है 4840 इसका स्टू p into 1 plus r divided by 100 के पावर में 2 और इतना इसका स्टू क्या लिख सकते है 5,3,2,4 इसका स्टू 5,3,2,4 इसका स्टू लिख सकते है p into 1 plus r divided by 100 के पावर में 3 क्योंकि यह 3 years में इतना होता है तो इस दोनों को डिवाइड कर दिजे इसको 2 माल लिजे और इसको 1 तो 2 में 1st से डिवाइड कर दिजे तो कितना होगा 5,3,2,4 divided by 48,40 इसका स्टू p से p cancel और यहाँ पर देखे 3 से 2 times cancel हो जाएगा तो बचेगा 1 1 plus r divided by 100 यह बचा तो यहाँ से r divided by 100 इसको स्टू क्या हो जाएगा r divided by 100 इसको स्टू इधर गया 1 1 माइनस हो जाएगा 5,3,2,4 माइनस 48,4,0 divided by 48 48,4,0 तो यहाँ से देखे कितना आ रहा है यह आ गया कितना उपर में 48,4 और नीचे में कितना आ गया 48,4,0 तो यहाँ पर देखे कितना हो गया r is कस्टू यहाँ से r is कस्टू क्या हो जाएगा r is कस्टू 100 को इधर भीजे तो 48,4,000 divided by 48,4,0 तो यह आ गया कितना 10% तो इसका राइट अंसर कौन सा हो गया D हो गया इसका राइट अंसर अब देखे नेक्स्ट कुच्छन है तो इसमें आपको डिफरेंस निकलना है 3 years के लिए तो इसका solution देखे ci minus si इसका स्टू क्या होता है तो इसका solution देखे ci minus si for 3 years के लिए क्या होता है पी आर एसक्वाइर इन्टू 300 प्लस आर डिवाइड़ बाइड़ बाइड़ का क्यूँद तो यहां से भेलू पूट कीजिए पी गीवेन है कितना 32,000 इन्टू रेट कितना है 5 परसेंट इन्टू 300 प्लस आर कर दिए 300 प्लस 5 डिवाइड़ बाइ 100 का क्योँद तो यहां से देखे 30 अगर कैंसिल करेंगे तो नीचे बचेगा 30 तो 32 इन्टू 25 इन्टू 305 और नीचे बचा 30 अब देखे 25 से कट गया 4 ताइमस फिर यहां से 5 से कटेगा 8 ताइमस यह फिर 4 ताइमस कट गया तो यहां से कितना आ गया 4 और 24 तो इसका राइट आशर कौन सा हो गया B हो गया इसका राइट आशर तो यहां पर हमारा सिंपल इंड्रेस्ट और कंपाउंड इंड्रेस्ट वाला चप्टर कंप्लीट हो गया तो अब नेक्स्ट वीडियो ममलूग एक नया चप्टर स्टार्ट करेंगे तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियों के थांक य।